हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप लोग आई होप आप सभी अच्छे होंगे कंस्रेक्श निदस्टी में कुछ अच्छा कर रहे होंगे अब आपका राफ्ट के उपर भी बन सकता है और आपका राफ्ट के उपर भी बन सकता है तो जो ये आज मैं आपके लिए सेशन लेके आया हूँ इसमें जो हमारा अवट्मेंट फाउंडेशन है वो राफ्ट बाला है हमने इस अवट्मेंट को कास्ट करने के लिए आपका राफ्ट फाउंडेशन दिया है तो आज के session में जनाव हम बहुत ही detail में बात करेंगे कि जो आपका drawings में जो आपको avatement foundation का detail दिया रहता है और जो आपका avatement का detail दिया रहता है उसको हम कैसे पढ़ते हैं चीजें आपको plan में कैसे दिखाई देंगे यदि आपके पास कोई major bridge का drawing आता है जब आप उसका avatement का plan देखेंगे तो plan में चीजें आपको कैसे दिखाई देंगी और plan में आपको क्या-क्या detail दिखाई देगा वो आज हम बात करेंगे और जब हम avatement को along the length section कट करके देखेंगे तो चीजें आपको कैसे दिखाई देंगी मैं आपको बहुत ही detail में explain करता हूँ इसलिए वीडियो थोड़ा सा plan दी हो जाता है तो जनाब मैं हूँ Sandeep Singh professional estimation and billing engineer और आप सभी engineers के लिए corporate trainer engineers में आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के digital platform पर स्वागत करता हूँ तो आप बने रही है हमारे साथ हम करते हैं अपने session को start तो engineers आप देख सकते हैं आपको screen पे major bridge के project का drawing दिख रहा है मैं आपको abattment की detail में लेके चलता हूँ आप यहाँ पर देखेंगे आपको abattment का detail दिया हुआ है सबसे पहले हम abattment का plan देखते हैं तो इसको थोड़ा सा analysis करते हैं ताकि चीज़ें आपको पता चल सकें यह हमारा क्या है plan of abattment जब आप abattment की plan को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस तरह से यह आपको proper plan दे रखा है यह हमारा क्या है abattment है यह पूरा abattment है आपको यह देखेंगे जो मैं यहां पर mark कर रहा हूँ light gray color से यह पूरा आपका क्या है abattment है और इस abattment का length आपको दे रखा है 7500 mm और इसकी बिरिद दे रखी है वो आपको 7300 mm दे रखी है यह हमारा क्या है abattment का foundation है abattment नहीं है abattment इसके ऊपर हम construct करेंगे तो उसका ध्यान रखना है यह हमारा क्या है abattment का foundation है जिसकी length आपको 7500 mm दे रखी है और इसकी बिरिथ है वो आपको 7300 mm दे रखी है यह हमारा क्या है plan है तो जो आपका abattment का foundation है वो क्या है एक आपका raft है और इसके ऊपर हम अपने abattment को construct करेंगे इसकी ऊपर जो abattment बनेगा वो इस तरह से आएगा और उसको देखने से पहले आप देखेंगे कि जो हमारा अवट्मेंट है उसके चारो साइड आपको एक लाइन दिखाई दे रही होगी वो क्या है आपका PCC है आपको समझ में आएगा अवट्मेंट के जस्ट बहार आपको एक लाइन दिख रहा होगा इस तरह से इस लाइन की में बात कर रहा हूं आप यह देखेंगे यह लाइन यह हमारा क्या है प्लैंट सीमेंट कॉंक्रीट है हम अवट्मेंट को डारेक्टली सॉयल के उपर कास्ट नहीं कर सकते हैं उसके लिए हम एक हार्ड बैट बनाते हैं जिसको हम प्लैंट सीमेंट कॉंक्रीड बोलते हैं PCC बोलते हैं यह फिर आपका लेबलिंग कोर्स बोलते हैं उसकी उपर हमारा अवट्मेंट आता है तो और राफ्ट भी आपका क्या है टैपर राफ्ट है पूरा प्लैंट रही जैसे कि आपका रेक्टेंगल आपकी जो लाक्रां आती है उस्तरतस से नहीं यह क्या थोड़ा सा टैपर पोर्शन मेन में है जब हम इसका कक्सेंचंशन देखींगे तो आब को फिल घ्य और है यह हमार आवर्टमेंट है और इस आवर्टमेंट की जो ब्रेत है वो कितनी दे रखी है आपको 850 मिलीमेटर दे रख यह देखेंगे अब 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 कि अब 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 इसके दॉनों साइड यह क्या है आपका टैपर है जब इसको section देखेंगे तब आप इसको सही से feel कर पाएंगे लेकिन अभी के लिए आप इतना देख लिए यह इस तरह से टैपर होगा इस साइड भी और जो लेट साइड वाला टैपर पोर्शन है वो आपको कितना दे रखा है लेट साइड वाला टैपर पोर्शन आपको दे रखा है 4500 mm और जो आपको राइट साइड वाला टैपर पोर्शन दे रखा है वो कितना है आपको 2000 mm तो इस तरह से चीज आपको दे रखें यह हमारा क्या है? Abotment Foundation का प्लान है, जिसमें हम abotment को भी सो कर रहे हैं, right? और इस abotment के जस्ट पीछे आपका Retaining Wall भी बनेगा, तो Retaining Wall का भी नो नहीं यहां पे डिटेल दिखाया हुआ यहां पर दिखाया हुआ, यह आपका Retaining Wall भी यहां पर किस तरह से चीज़ें आपको फ्लान में दिखाई देगी अब जैनाब हम इसका सेक्षेन कट करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसका अलॉंग बोरित सेक्षेन कट करेंगे और उसको section cut करिए और यहां पे आँक लगाई और इसको इस तरह से देखिए यहां पर अपनी आपको आख लगानी है फिर इसको देखना है कि यहां पर आप अपने नेत्र रख़िए इस जगए और फिर इसको देखिए तो यह कैसा दिखाई देगा फिर आप इसको फील कर पाएंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ इसका सेक्षिन अलॉंग ब्रिथ कट करके जो कि आपको सेवन थाउजन 350 का फेस दिखाई देगा मैं आपको लेकर चलता हूँ तो एंजिनियर्स आप यहां पर देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको अलॉंग को व्रिथ सेक्ष्ट दिखाया गिया है और व dauता कितना सेवनथाउजन थिफिंट है यंए आपका बिरता सेवन्थाउजन थृफिंटी है और इसमें आप यह देख सकते हैं यह हमारा किया है अफ्य और यहां पर नीची लिखा हवा भी है 100 mm Thick Labeling Course तो यह 100 mm का आपको PCC दे रखा है इसके बाद देखेंगे हमारा अबटमेंट का foundation आ रहा है जो कि क्या है टैपर सेप में है तो इस तरह से यह आएगा bottom में आपका इस तरह से rectangle बनेगा bottom में आपका इस तरह से rectangle बनेगा जिसकी depth आपको कितनी दे रखी है 400 दे रखेंAY और इसकी उपर से हमारा इस तरह से टैपर पर्वोर्शन आएगा इस तरह से यह टैपर पॉर्शन आएगा यह हमारा टैपर पर्वोर्शन आ जाएगा तो आप देख सकते हैं कि section में आपका जो अवटमेंट का foundation है वो कैसा दिखाई दे रहा है यह सिर्फ दो साइट से ही tapper है जैसा कि मैंने आपको बताया था चारो साइट से टैपर नहीं है यह आपका इस साइट टैपर है और यह आपका इस साइट टैपर है क्लियर और जब आप इसको 3D में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से चीज़ें दे रखी है और यहां पे आप देख सकते हैं कि जो आपका लेवट साइड वाला टैपर पोर्शन वापको कितना दे रखा है लैट कितनी दे रखी है तो इस तरह से आप देख सकते हैं और इसके ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं अपने अबट्मेंट का कंस्रॉक्शन कर रहे हैं तो इसके उपर हमारा इस तरह से ये बनके तैयार हो जाएगा यह हमारा क्या क्यालाएगा अबर्ट मेंट तो इस अबर्ट मेंट का खंसरक्शन करने के लिए हम क्या कर रहे थे अपने फाउंडनेंट को बना रहेते और वीके टियार होग स्की हाल इनों यहां पर आपको दे रख्ये लि头 दे और होट की इसी इस एक देरा कि 4432 कि आप देख सकते हैं तो यह आपका क्या है आवट्मेंट डेशन का सेक्षिन है अलॉंग दा भृत अगर हम इसको अलॉंग आ लेंद्ध देखेंगे तो चीजें कैसे दिखाई देंगे आं देंगे अलॉंग दा लेंद्ध यह आपको टैपर नहीं दिखाई हो भान है आप इसको 3d में देखेंगे तो चीजनों को छीज़ना आपको दिखाई देंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं जर। आपको दिखाई नोट देख सकते ही में सिरफ कि आप इनए नतिन दुछ उत से भी लिए פष ठीष हुरा हैं यह और कि एक यह साइट से टैपर हो रहा है इस तरह से और एक यह साइट से टैपर हो रहा है कि मीन्स यह आपका ब्रिथ में क्या है टैपर है जब आप इसका लेंथ देखेंगे तो बिल्कुल फ्लैट इस तरह से इस तरह से लेंथ इसका बिल्कुल फ्लैट है कि देखिंग में आपको दिखाता हूं जो इसकी लेंथ आप देख पा रहे हैं बिल्कुल आपकी फ्लैट इस तरह से यह जो लेंथ आपकी फ्लैट इस तरह से आई होप आप इसको फील कर पा रहे होंगे नहीं तो मैं यहाँ एक इमेज लगा दूँगा तो आप इसको देखेंगे तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी कि मैं किस सेंस में बात कर रहा हूं Imagination बहुत important है जब तक चीज़े imagination नहीं करोगे तब तक चीज़े आपको समझ में नहीं आएंगी त써 देखेंगे इस तरह से यह Side से बहुत फ्लेट है और sam चीजे आपके Side से बहुत only फ्लेट हो गई अगर आइसे को यह देखींगे त्रीडी में जोकि में कोशिश कर रहा हूं आपको दिखाने कि कि या फिल कर पाएं क IPIK..? इस विपया ब नुकल फ्लेट दिखाई देखा अप विलकल आपको थोड़ दिखा हुआ अब आप यहां पर देख सकते हैं इसका जो ब्रेट है वो क्या है 7.35 मीटर लेकिन जब इसके हम लेंद की बात करते हैं तो यह इसका लेंद है चले अब इसके लेंद की अलॉंग सेक्षण कट करें तो आपको पता चलेगा कि यह विल्कुल फ्लैट कर दे दे रुका है तो यह आपको बिल्कुल दिखा ही देगा बिल्कुल फ्लैट कहीं कोई टैपर नहीं आएगा जो कि मैं आपको दिखाता हूं ट्राइंग से यहां पर आपको अबट्मेंट का क्रोस सेक्षिन दिया हुआ है अलॉंग दा लेंथ तो देख सकते हैं आप सारी चीजें बिल्कु फ्लैट दिख रहा है और इसका टॉप टैपर पोर्शन था वह भी आपको फ्लैट दिख रहा है दोनों चीजें दिख रही है जब हमने ब्रित के अलॉंग सेक्षिन कट किया था तो उसमें आपको बॉटम पोर्शन तो रेक्टेंगल था लेकिन टॉप पोर्शन क्या था और जब हम लेंद के along section cut कर रहे हैं 7500 के face से आप इस abitment foundation को देखेंगे तो आपको इस तरह से दिखाए देगा नीचे भी rectangle दिखाए देगा और आपको ऊपर भी rectangle दिखाए देगा इसके means यह आपका सिर्फ दो साइट से टैपर है लेंद के face में यह बिल्कुल flat है इस तरह से तो आप देखेंगे यह आपको 400 का दे रखा था और यह आपको 350 का दे रखा था इस तरह से चीज़ें आपको दिखाए देंगे यह हमारा क्या है लेंद के along section है जो हमारा विट्मेंट foundation था उसका हमने लेंद के along section cut किया है 7500 के face से तो आपको चीज़ें इस तरह से दिखाए दे रहेंगे एक बार मैं और आपको दिखा दिता हूं ताकि चीज़ें आपको clear हो जाएंगे यह आप देखेंगे यह जो section cut किया हमने वह आपका 7500 के face से cut किया हुआ है तब हम अपने अबट्मेंट को देख रहे हैं clear अब आप ब्रित के लोंग सेक्शन देखिए यह देखेंगे यहां पर आपको ब्रित के लोंग सेक्शन दिया हुआ है यह हमारा ब्रित के लोंग सेक्शन है या है earliest on इसमें आप देख सकते हैं कि आपको यह डिखाई देग्णल है फॉर हेंडड़ वाला जो सबस्क्राइब हैं नियोद्स आंनला पोर्शन ऐसा म हमें इसे नहीं दिखाई दे रहा है यह सिर्प अपर यह से की है उपकी यह हैं ऑपको समझ में आए ओकि अपको आपक casually क्षी की बॉपड़ करели जिसमें हम राफ्ट प्रवाइड कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि जो आपके बिर्ज होते हैं वो पाइल फांडेशन पर ही बनते हैं आपका बिर्ज राफ्ट के ऊपर भी बनता है यह अपने फ्रेंड्स के साथ सेर करिए और अभी तक हमारे यूटूब चैनल रिइंफोर्स को सब्सक्राइब कर लेजिए तो इसी तरह से आपको कॉलेटी कंटेंट मिलता रहेगा थेंक्यू सो मुच